नमस्कार दोस्तों स्वागर्थ करता हूँ आप सभी को टेकिराच यूट्यूब चैनल पर आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने ओपो आर फाइफ एस या फिर किसी भी ओपो मोबाइल में इंसफिशेंट स्टॉरिज प्राब्लेम को कैसे आप स स्टॉरिज यहां पर फूल दिखाता है तो कैसे आप अन्वांटेट इस पैसे को अन्वांटेट जगे को आप खाली कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा यह देखने के बाद दोस्तों आप अपना स्टॉरिज को 90% आफ सेफ कर सकेंगे ठीक है तो दोस्तों यहां पर आपको बता दो कि यह दिया आप ओनलाइन पैसे कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा आप चाहो तो चेक आउट कर सकते हैं यहां पर देखिए दोस्तों सबसे पहले तो आपको प्ले स्टोर पर जाना है प्ले स्टोर प कभी कोई document file दोता है, वो duplicate बन जाता है, वीडियो duplicate बन जाता है, ठीक है, उसके वज़े से यहाँ पे 30% storage वो बिना मतलब के खा के रहता है, ठीक है, तो इसके लिए दोस्तों आपको यह application डाउनलोड करना है, और इसे open करना है, ठीक है, अभी दोस्तों यह application के जरीए से भी कै से fix करना है बताऊंगा, आगे और भी दो तरीका बताऊंगा कैसे आप storage problem को fix कर सकते हैं, वीडियो के साथ बने रहेगा, तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, simply आपको यहाँ पे, चलिए मैं back आता हूँ यहाँ और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको क्या सारा duplicate file पड़ा हुआ है, मेरे यहाँ पे आप देख सकती हूँ, ठीक है, अभी देखें, यहाँ पे 180 file पड़ा हुआ duplicate, आप सोच के देखें, एक file यहदि 10 MB का रहेगा, तो आप सोच के देखें, यहाँ पे 180 file कितना होगा, 1.8 GB का आपके अंदर में, फाल्तु का space जो है, अभी आपको क्या करना है, यहाँ पे delete now पे आपको click कर देना है, ठीक है, यहाँ पे delete now पे click करना है, are you sure, confirm कर दीजे, ओके तो आपका जितना भी duplicate file है, वो delete हो जाएगा, ठीक है, तो दोस्तो यह था आपका एक उपाई जिसके मदद से आप duplicate file जो है, वो delete कर सकते हैं, अभी या फिर application या फिर application manager जो भी application के अंदर आपको जाना है, अभी क्या होता है कि दोस्तो हम जितने भी बड़े बड़े application चलाते है, heavy application जैसे कि हो गया, facebook, twitter, instagram, whatsapp हो गया, इसमें क्या होता है कि दोस्तो हमारा जो है data जो है, हम search करते है, login वगरा करते है, तो वो सारा details save होके रह तो आप देख सकती कि 417 total यहाँ पे MB यह मतलब लेके रखा है, ठीक है, अभी इससे हटाने के लिए आपको क्या करना है, clear data पे click करना है, और उसके बाद में यहाँ पे दोस्तो आपको cleared कर देना है, अभी cleared करने के बाद में क्या होगा कि दोस्तो आप देख सकते 129 पे आ च चुका है, तो यह करने के बाद सिर्फ इतना ही है कि आपका Facebook logout हो जाएगा, आपको re-login करना होगा, तो दोस्तो यह एक तरीका है, एक एक one by one करके आप यह data clear कर सकते है, हर application का, ठीक है, अभी third option क्या है कि दोस्तो, यह सारे करने के बाद भी आपका storage जो ही वो कम नहीं हो आपको अपना mobile last option यह है कि आप अपना mobile को reset कर सकते है, reset करने के बाद में क्या होगा, कि जितना भी application का data usage वगएरा है, वो सारा खतम हो जाएगा, तो खतम होने के वज़े से आप re-application install करेंगे, तब आपका storage काफी आपके पास बच जाएगा, तो यह तीन उपाय था दोस शोचा के ल हुआ पोस।